अगर जो बात करें कि भैया मेरे को कोई ब्रांच से मतलब नहीं है, है ना, कोई भी NIT मिले उससे मतलब नहीं है, बस हमें NIT में एडमिशन हो जाना चाहिए, मेरा उतना अच्छा MARKS नहीं आ रहा है, तब उसके लिए कितना MARKS चाहिए। तो hello everyone, once again very welcome back to video. So finally यार आप सभी का JEE Mains 2024 का ऑलमोस्ट यार एग्जाम खत्म हो गया है, यानी कि दो दिन सिर्फ और पेपर बचा हुआ है। तो आप सभी का अब सबसे बिगेस्ट डाउट कि भैया मेरा एग्जाम तो हो गया है एंड मैंने ये भी कैलकुलेशन कर लिया है कि लगभग मेरा कितना MARKS आ रहा है JEE Mains के सेकंड अटेम्प्ट में, है ना। आप सभी लोग यार अगर जो फर्स्ट अटेम्प्ट में एग्जाम दिए होगे तो फर्स्ट अटेम्प्ट से आपका ज़्यादा ही MARKS आपका आ रहा होगा ना सेकंड अटेम्प्ट में, क्योंकि आप सभी को दो महीना और टाइम मिल गया है ना। तो अब आपको लगभग ये पता चल चुका होगा कि आपका लगभग कितना MARKS आ रहा है ओवरऑल। तो आपको मैं ये बताने वाला हूँ इस वीडियो में कि आपको आखिरकार टॉप 10 NIT में सीएससी ब्रांच के लिए कितने MARKS पे आपको मिल जाएगा, है ना। आपको MARKS पता चल गया होगा लगभग कि आपका कितना MARKS आ रहा है। तो आखिरकार आपको उस MARKS पे आपको टॉप 10 NIT में सीएससी ब्रांच मिलेगा कि एटलीस्ट टॉप 10 NIT में कोई भी ब्रांच मिलेगा, या फिर आपको टीयर 2 NIT में यानी कि टॉप 10 NIT को छोड़ करके टीयर 2 NIT यानी कि टॉप 10 के बाद टॉप 11 से 20 NIT के बीच में मिलेगा, या फिर आपको टीयर 3 यानी कि सबसे जो लोअर NIT रहता है उस NIT में आपको सीएससी ब्रांच या तो फिर आपको कोर ब्रांचेज मिलेंगे। इसके बारे में हम लोग बात करने वाले। तो पूरा दो तीन घंटे अच्छे से डिटेल में एनालिसिस करने के बाद एंड पिछले साल के कट ऑफ्स को ध्यान में रखते हुए कि आखिरकार कितने कितने MARKS पे पिछले साल भी NIT का अलॉटमेंट हुआ था, लगभग MARKS वर्सेस परसेंटाइल के बेसिस पे मैं जो इस वीडियो में बात करने वाला हूँ। सो चलो फाइनल वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड टेलीग्राम में ज्वाइन कर देना, कर जाना आप सभी लोग। टेलीग्राम में ज्वाइन होने का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, क्योंकि यार आप सभी का जब तक कॉलेज में एडमिशन नहीं हो जाता है तब तक आप सभी को हर एक छोटी से छोटी अपडेट, हर एक इन्फॉर्मेशन एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली कि आप सभी का मैं काउंसलिंग करवाने वाला हूँ। काउंसलिंग में चॉइस फिलिंग कैसे करते हैं, है ना, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा, ये सबसे रिलेटेड हर एक छोटी से छोटी अपडेट आपको मिलेगा, सारा गाइडेंस मिलेगा। इवन मैं काउंसलिंग सपोर्ट भी लॉन्च अपना करने वाला हूँ, आप सभी लोग इनरोल करिएगा, है ना। सो चलो फाइनल वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर जो आपको टॉप 10 NIT चाहते हो, भैया मेरे को तो टॉप 10 NIT में सीएससी ब्रांच के लिए अगर जो आप सबसे पहले बता दो कि टॉप 10 NIT में सीएससी ब्रांच के लिए कितना MARKS पे मिल रहा होगा, तो आपका अगर जो 220 प्लस MARKS आ रहा है तो आपको हो सकता है कि टॉप 10 में से टॉप 5 का NIT नहीं मिले, लेकिन टॉप 10 यानी कि टॉप 5 NIT को छोड़ करके टॉप 10 NIT में कोई ना कोई टॉप 10 NIT में जो है एंड टॉप 10 NIT का लिस्ट कौन सा है, टॉप 15 NIT कौन सा है, टॉप 20 NIT कौन सा है, एक यार मैंने पूरा डिटेल में वीडियो बना रखा है। आप यूट्यूब पर लिखना टॉप 10 NIT Sonu Singh, इस तरीके से आप लोग लिखोगे आपको वीडियो मिल जाएगा। या फिर टॉप, टॉप 10 NIT, टॉप 15 NIT और टॉप 20 NIT, इस तरीके से एंड लास्ट में Sonu Singh लिखना, आपको मेरा वीडियो मिल जाएगा। उसमें पूरा मैंने लिस्ट ही शो करा हुआ है ना कि टॉप 10 NIT कौन कौन सा है, नंबर 1 कौन सा है, नंबर 2 कौन सा है, नंबर 3 कौन सा है, नंबर 4 कौन सा है, इस तरीके से पूरा अ, सभी NIT 31 total NIT है, सभी NIT का पूरा लिस्ट मिल जाएगा। टॉप 10 का लिस्ट कौन सा है, टॉप 10 के अलावा टॉप टीयर 2 यानी कि टॉप 10 के बाद फिर टी-, अ, टॉप 11 से 20 NIT के बीच में कौन सा है एंड सबसे लोअर NIT कौन सा है। तो आप लोग वो वीडियो को देख लेना, है ना। तो आपको टॉप 10 NIT में सीएससी ब्रांच 220 प्लस MARKS में मिल जाएगा। अगर जो बात करें कि भैया मेरे को टॉप 10 का NIT, हम, हमें तो टॉप 10 का NIT चाहिए, हमें सीएससी ब्रांच से मतलब नहीं है, कोई ना कोई NIT, अ, कोई ना कोई ब्रांच मिल जाए, बस हमें टॉप 10 का NIT मिल जाए। तो आपको अगर 160 प्लस MARKS आ रहा है तभी आपके पास चांसेस है कि आपको टॉप 10 का NIT में कोई ना कोई ब्रांच के साथ आपको मिल सकता है। अगर जो बात करें कि भैया टीयर 2 NIT में हमें चलो ठीक है टॉप 10 का NIT नहीं मिलेगा, लेकिन टीयर 2 NIT यानी कि टॉप 10 NIT को छोड़ करके टॉप 10 के बाद टॉप 20 NIT का जो है हमें सीएससी ब्रांच के लिए कितना MARKS लाना पड़ेगा, तब यार आपको जो है 200 प्लस MARKS अप्रॉक्सीमेट 90, 200, 210 MARKS के राउंड में अगर जो आपका है, तब आप ये होप रखो कि आपको टॉप टीयर 2 NIT में आपको सीएससी ब्रांच मिल रहा होगा। भैया सीएससी ब्रांच से हमें मतलब नहीं है, हमें एक अच्छा अच्छा एक, एक मतलब डिसेंट लेवल का NIT मिल जाना चाहिए, यानी कि टीयर 2 NIT में एनी ब्रांच के लिए कोई ना कोई ब्रांच आपको मिल जाएगा, कोर ब्रांच। तो आपको कितना MARKS चाहिए, तो आपका 150 प्लस MARKS, 160 प्लस MARKS के राउंड में है, 150 टू 160 MARKS में, तो एटलीस्ट एक अच्छे NIT में आपको कोर ब्रांचेज के साथ मिल जाएगा। सीएससी ब्रांच नहीं मिलेगा, लेकिन एक अच्छा NIT मिलेगा, core branches. Core branches in the sense mechanical हो गया, सिविल हो गया, इलेक्ट्रिकल हो गया, है ना, उसके बाद फिर केमिकल हो गया, बायोटेक हो गया, बायोमेडिकल हो गया, ये सभी सारे ब्रांचेज आपको मिल रहे होंगे। अब बात करते हैं कि भैया टीयर 3 NIT, मेरा तो इतना इतना MARKS जो बता रहे हो, इतना MARKS तो मेरा नहीं आने वाला, मेरा तो MARKS 120, 130 MARKS आ रहा है। तब आपको जो है टीयर 3 NIT में सीएससी ब्रांच मिलेगा। सॉरी, सबसे पहले सीएससी ब्रांच की बात करते हैं। टीयर 3 NIT सीएससी ब्रांच आपको मिले, इसको दूसरी लैंग्वेज में इस तरीके से भी कह सकते हैं कि भैया मेरे को कोई भी NIT मिले, बस हमें ब्रांच सीएससी मिलना चाहिए। तो आपको कोई ना कोई NIT में सीएससी ब्रांच तभी मिलेगा जब आपका MARKS 160 प्लस आएगा, है ना। मिनिमम कम से कम आपको अगर जो सीएससी ब्रांच चाहिए तो आपको मिनिमम 160 प्लस MARKS लाना पड़ेगा। अगर जो आपका आ रहा है तो आपको टीयर 3 NIT में, यानी कि सबसे लास्ट NIT में आपको सीएससी ब्रांच मिल रहा होगा। अगर जो बात करें कि भैया मेरे को कोई ब्रांच से मतलब नहीं है, है ना, कोई भी NIT मिले उससे मतलब नहीं है, बस हमें NIT में एडमिशन हो जाना चाहिए, मेरा उतना अच्छा MARKS नहीं आ रहा है, तब उसके लिए कितना MARKS चाहिए। तो अगर जो आपका 125, 130 प्लस MARKS आ रहा है, यानी कि 120 मिनिमम टू मिनिमम 120 प्लस MARKS तो होना चाहिए, क्योंकि यार पिछले अटे, पिछले साल की अगर जो काउंसलिंग की बात करें तो जोसा के सिक्स्थ राउंड काउंसलिंग तक 60,000 रैंक तक, 58 टू 60,000 रैंक तक, 60 टू 65,000 रैंक तक भी इस साल मिल सकता है। लेकिन आपको सी सेप काउंसलिंग में आपको 3-3 लाख रैंक तक भी मिलता है। जनरल कैटेगरी वाले को अगर जो बात करें तो 1-1 लाख रैंक तक भी आप सभी को मिल रहा होगा। अगर जो आपका 130 प्लस MARKS आ जाता है तो टीयर 3 NIT में कोई ना कोई ब्रांच के साथ आपका एडमिशन हो जाएगा, है ना। तो ये यार मैंने बात कर लिया टॉप 10 NIT में सीएससी ब्रांच, टॉप 10 NIT में कोई भी ब्रांच मिल जाए, है ना, उसके लिए कितना MARKS लाना पड़ेगा। तो यही यार वो पूरा मतलब कि मैंने NIT के बारे में, NIT Cutoffs के बारे में पूरा मैंने डिटेल से वीडियो बना दिया। बाकी इस पर यार बहुत सारे टॉपिक्स पे वीडियो बन सकता है कि टॉप 10 NIT में सिर्फ सीएससी का कट ऑफ कितना जाएगा, सभी NIT का लिस्ट, तो वो सब सारा वीडियो जो है मैं आप सभी के लिए लाता रहूँगा। बहुत सारे मैंने वीडियो का प्लान कर रखा है, अब जो है काउंसलिंग के लिए बहुत सारे वीडियोज आने वाले हैं, तो इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो बाकी बस इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ, किसी नेक्स्ट न्यू इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए thank you so much and wish you all the best, love you all, thank you so much.